एक बार की बात थी, दूर कहीं के देश में एक जादूई नदी थी. यहां नदी किसी साधारन नदी से बिल्कुल अलग थी. यहां चमकदार रंगों से चमकती थी और ऐसी मधूर दुने बजाती थी जो किसी के भी मन को मोहले. नदी एक हरे-भरे जंगल से बहती थी. इसके जाता था कि नदी में इच्छाओं को पूरा करने की शक्ती है. जो कोई भी इसके पानी में डुपकी लगाता था, उसकी एक सच्ची इच्छा पूरी हो सकती थी. लेकिन इसमें एक शर्त थी कि इच्छाओं को केवल दूसरों की भलाई के लिए ही मांगा जा सकता है. एक सुबह, जब सूरज की पहली किरण ने आस्मान को सुनारे रंग से रंग दिया, तो माया ने जादूई नदी को फोजने के लिए एक यात्रा शुरू की. उम्मीद से भरी माया अपनी दादी से सुनी कहानियों को याद करते हुए जंदल में पहुँच गई. कुछ घंटो रहा था, जिसमें खूबसूरत आस्मान दिखाई दे रहा था. फेड की शाखाओं पर बैठे पक्षी हवा में अपने गीतों को भर रही थे. माया को पता था कि उसने जादूई नदी को पालिया है. माया ने अपनी उंगलियों को पानी में डुबाया, उसे एक जुन- मेरे गाव में हमेशा खुशाली रहे. जब उसने अपनी आखे खोली, तो माया ने कुछ आश्चर्य जनक देखा. पानी और भी शांदार धंग से चमकने लगा था, और एक चमकदार रोश्नी की लहर उसके गाव की ओर बह रही थी. जब माया अपने गाव लोटी, तो उस पाया की गाव में परिवर्तर हुआ है. खेतों में फसले लहलहा रही थी, और बच्चे हस्ते खेलते सडकों पर दोड रही थे. ऐसा लग रहा था कि गाव नए सिरे से उर्जा और खुशी से भर गया है. माया की इच्छा के बारे में गाव में बात फैल गई, और जल भी ह रामीरों ने जादूई नदी का अत्यधिक सम्मान किया, इसका उप्योग उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए किया जो सभी को लाव पहुँचा सके. और माया की कहानी कई पीडियों के लिए प्रेर्णा का स्त्रोत बन गई, यह कहानी ये याद दिलाती है कि कभी-कभ सबसे बड़ी खुशी दूसरों के लिए अच्छा करने में ही मिलती है.